नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। किसान भाइयों, मैंने एक वीडियो डाली थी अभी दो चार दिन पहले ही, जिनको भी चौदह दो सौ एक का बीज चाहिए, नई गन्ना प्रजाति जो है, बिल्कुल ओरिजिनल बीज अपने विपिन भाई लखीमपुर वालों के पास है। और बहुत सारे किसानों का मेरे पास भी मैसेज आया, उनके पास भी आया, लेकिन मेरे पास जिन किसानों के मैसेज आए वो सब यही कह रहे कि भाई साहब आप चलो और जो है बीज दिलवा के लाओ। किसी भी प्रकार की डरने की, घबराने की आवश्यकता नहीं है किसान भाइयों, ओरिजिनल बीज है। आप विपिन भाई से संपर्क करो, आज भी मैं उनका नंबर डिस्क्रिप्शन में डालूँगा। लेकिन वीडियो देखने से पहले भी आप थोड़ा सा जो है पूरा देखने की कोशिश करा करो, जब काम की बात होती है उसको तो कम से कम, क्योंकि किसान भाइयों बहुत सारे किसान मुझसे सिर्फ वीडियो देख के कह रहे कि भाई उनका नंबर दे दो। किसान साथियों, उस वीडियो में भी मैं, मैंने नंबर डाला था और इस वीडियो में भी मैं नंबर डाल रहा हूँ उनका, डिस्क्रिप्शन में नीचे भी डालूँगा और इस वीडियो के टाइटल पे भी मैं नंबर डाल देता हूँ ताकि किसी को कोई दिक्कत परेशानी ना हो। और किसान साथियों, बीज बिल्कुल सही मिलेगा, क्योंकि आपको भी पता बीज में बहुत धोखाधड़ी चल रही और रेट भी इन्होंने और से तो ठीक ही लगा रहे, और आप इनसे खुद बात कर लो, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फिक्स है। और किसान साथियों, इन्होंने ये भी कहा अब मुझसे कि अगर किसानों की सुविधा के लिए अगर किसान भाई तीन चार लोग मिलके, पाँच लोग, आठ लोग मिलके एक ही एरिया के इकट्ठे हो जाते हैं और मुझसे बीज मंगाते हैं, तो मैं उनके पास वो केवल पैसे मुझे भिजवा देंगे, तो मैं बीज उनके पास भिजवा दूंगा और बीज की पूर्ण रूप से गारंटी रहेगी, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी बीज में। तो किसान भाइयों, अगर आप बर्ड में लेना चाहते हैं तो बर्ड में भी व्यवस्था करवा देंगे, और अगर आप क्विंटल में लेना चाहते हैं क्विंटल में भी वो व्यवस्था करवा देंगे, और अगर आप खुद जाके लाना चाहते हैं उसकी भी व्यवस्था हो जाएगी, वो गाड़ी वाड़ी सब करवा देंगे वहाँ जाने के बाद। तो किसान साथियों, जिन लोगों को भी चौदह दो सौ एक बीज चाहिए आप इनसे संपर्क करें। इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में और इसमें डाल रहा हूँ, वीडियो पे भी अब मैं डाल रहा हूँ, आप इनसे बात करें, जैसे भी व्यवस्था आपको अच्छी लगे आप मंगवा लें। और किसान साथियों, मेरे साथ समस्या ये है कि मैंने किसानों से बात करी, लेकिन सब अलग-अलग क्षेत्र के किसान हो जाएंगे, हम लोग एक जगह हम बीज नहीं ला सकते। इसका सबसे आसान और सरल उपाय यही है कि आप सब लोग अपने अपने क्षेत्र के मिल जाओ, चार पाँच छः आदमी आराम से पंद्रह बीस क्विंटल बीज ले सकते हैं, और आप सब मिल के आपस में तब बीज ले आओ, अपने एरिया में अपनी खेत तैयार करके वहाँ से बीज मंगवा लो और अपना बुआई कर लो, क्योंकि ज़्यादा समय तक बीज को रखना भी ठीक नहीं है। आप तो जानकार हैं मुझसे भी ज़्यादा, अगर क्योंकि कुछ तो आने में ही ख़राब हो जाता है, और वैसे समय सही रहेगा फरवरी का, क्योंकि इस टाइम पे इतनी गर्मी नहीं पड़ती, इतनी दिक्कत नहीं आएगी बीज में। तो किसान साथियों, जैसी भी आपको व्यवस्था ठीक लगे, वहाँ जाके देखना चाहते हो वहाँ भी देख लो, उनसे वीडियो मंगवाना चाहते हो अगर गन्ने की तो वीडियो मंगवा लो, वो सारी व्यवस्था सब कुछ दिखाने के लिए, बताने के लिए तैयार हैं। और जैसा भी आप ठीक समझें गन्ने को मंगवा लो और बुआई करो। किसान भाइयों, मैं बिल्कुल लाने के लिए तैयार था, लेकिन समस्या यही है कि अगर मैं बीज लेकर आता हूँ तो उन्हें हम कैसे कैसे बांटते फिरेंगे और एक एक क्विंटल में बहुत समस्या आ जाएगी। आप समझ के देखो, बहुत बड़े लेवल का काम हो जाएगा, इसको नहीं जो है पूरा किया जा सकता। इसीलिए हमने ये सोचा कि आप चार चार पाँच पाँच किसान अपना ग्रुप बनाओ और वहाँ से बीज मंगवा लो। और सभी तरह की सुविधा, गाड़ी से लेके अगर बर्ड में चाहिए कटवा के वो देंगे, बस आपको जो है उनसे बात करके व्यवस्था बनानी कि भाई किस तरीके से आपको चाहिए। और वीडियो मंगा लो और एक बार देख भी आओ, एक दो किसान मिलके। अभी बरसात चल रही तो जो है आप जा भी सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा खाली है अभी समय। तो किसान साथियों, जैसा भी आपको व्यवस्था ठीक लगे आप अपने हिसाब से कर लो, बीज में कोई दिक्कत नहीं। भाई साहब का बीज ठीक है, मैंने भी देखा, अच्छा गन्ना है, ज़्यादा पूरी जो है लंबी नहीं है और इसी समय की बुआई है ये, मार्च फरवरी मार्च की पिछले साल की, तो जमाव में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और जैसा आपको ठीक लगे, मैंने सारी व्यवस्था बता दी, आप जो है अपने विवेक से बिल्कुल काम करें। धन्यवाद।